आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, व्यस्त होंगे, मस्त होंगे। मित्रों, आज एक एक ऐसे प्लांट की चर्चा करेंगे जो ना केवल medicinal है बल्कि एलोपैथी, unani, homoeopathy और डिफरेंट सिस्टम्स ऑफ हीलिंग में हाईली medicinal प्लांट है, लेकिन ये हाईली पॉइजनस भी है। आप धतूरे का प्लांट देख रहे हैं, इसको datura metel कहते हैं और सोलेनेसी फैमिली का ये प्लांट है। इसके विभिन्न प्लांट पार्ट औषधीय गुणों के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इसका पूरा पंचांग औषधीय गुणों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। साथियों, औषधीय गुण बताने से पहले मैं ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि ये हाईली पॉइजनस भी है। इसका शोधन करने के बाद इसके बीज का इस्तेमाल करना चाहिए। सूखे हुए पॉड आप देख रहे होंगे, ये जो सूखे हुए पॉड हैं इनके अंदर बीज आ जाते हैं और बीज का शोधन करने के बाद इस्तेमाल करते हैं। तीन दिन तक जब इन बीजों को हम गोमूत्र में डाल के रखते हैं और लगातार गोमूत्र को बदलना होता है और उसके बाद उसको सुखाकर इसके चूर्ण तैयार कर लेते हैं। तो पहले शुरुआत करते हैं, इसके अंदर पाए जाने वाले जो एल्कलॉइड्स होते हैं वो insanity, पागलपन की, neuralgia, myalgia, मस्कुलर रिलैक्सेंट ये प्लांट है। मित्रों, क्या होता है, कई बार कुत्ते के काटने से rabies होने का खतरा होता है। उस खतरे के निराकरण के लिए 10 ग्राम पुनर्नवा ले लीजिए और 200 बीज का शोधित चूर्ण उसमें मिलाकर आपको लूकवार्म वाटर के साथ पीना चाहिए। मात्रा 200 मिलीग्राम बीज का शोधित चूर्ण लेना है, ये विशेष ध्यान रखें। शोधन विशेष आवश्यक है, अदरवाइज़ ये फैटल भी हो सकता है। शोधन करना इतना ज़रूरी है इसकी गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए, पोटेंसी को कंट्रोल करने के लिए, थेराप्यूटिक इंडेक्स को बढ़ाने के लिए शोधन की आवश्यकता पड़ती है। हाई अमाउंट ऑफ एल्कलॉइड्स इसके अंदर पाए जाते हैं, एट्रोपिन, हायोसिन, हायोस्काइमिन, इस तरह के इसके अंदर घटक पाए जाते हैं। दूसरा, घाव को, कुत्ते के काटे हुए स्थान को इसके पंचांग के साथ धो देना चाहिए। और अगर कानों में दर्द है तो 20 मिलीलीटर सरसों का तेल लेकर 2 ग्राम हरड़ डालकर उसमें 4 से 5 पत्र इसके ले लेने चाहिए। इसको आप सिद्ध कर लेंगे सरसों के तेल को, उसकी 2 से 3 बूंदें कान में डालिए, कान का दर्द ठीक हो जाता है। कान में अगर पस आ रही होती है तो आप क्या कर सकते हैं, ये जो आप पेटल्स देख रहे हैं इसका जूस बनाकर कान में डालना चाहिए। कान में अगर पस आ रही है तो वो भी दूर हो जाती है। इसकी मूल का चूर्ण बनाकर हमें रख लेना चाहिए। मूल का चूर्ण कई बार क्या होता है, सन्निपात ज्वर हो जाता है, जिसमें वात पित्त कफ तीनों की स्थिति बिगड़ जाती है। वीटिएटेड वाता पित्ता कफा disoders होते हैं। इसके निराकरण के लिए इसकी मूल का चूर्ण शहद मिलाकर सेवन करना चाहिए। साथियों, अगर बालों में जूँ हैं या बाल झड़ने की समस्या हो गई है तो आप इसके पत्र का लेप लगाकर बालों में लगाइए। हर प्रकार की बालों की समस्याएं दूर हो जाती हैं। इचिंग या pruritus की समस्या है तो वो भी दूर हो जाती है। ये प्लांट एंटीडोट का भी कार्य करता है। कई बार हमारे किसान भाई खेतों में इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड का स्प्रे करते हैं, जिसमें ऑर्गेनोफॉस्फेट होते हैं, जिसके कारण उनके Hormones चेंज हो जाते हैं और उनके मुंह से सलाइवेशन, एक्सेस मात्रा में सलाइवा का आना, विज़न लॉस हो जाना, इस तरह की कई समस्याएं हो जाती हैं ऑर्गेनोफॉस्फेट के एक्सपोजर के कारण। तो उसके निराकरण के लिए आप इसके पंचांग का डिकॉक्शन बनाकर उसमें शहद मिलाकर सेवन कराना चाहिए। इसके निराकरण के लिए बहुत अच्छा कार्य करता है। रूमेटिक arthritis की समस्या हो तो हमें इसके डिकॉक्शन का सेवन कराना चाहिए और साथ ही इसके पत्र की हमें ड्रेसिंग भी कर देनी चाहिए। पत्र के ऊपर थोड़ा सा एरंड का तेल गर्म करके लगा के और उसकी हमें पत्र बांध देने चाहिए। धीरे धीरे घुटनों के दर्द की समस्या भी दूर हो जाती है। जैसे कि हमने आपको बताया, नसों का दर्द हो चाहे मांसपेशियों का दर्द हो, दोनों में बहुत अच्छा कार्य करता है। मस्कुलर रिलैक्सेंट ये प्लांट होता है। मित्रों, इस प्लांट का पूरा पंचांग से आप क्षार भी तैयार कर सकते हैं। क्षार बनाने की विधि बहुत ही आसान है और उसको आप देख भी सकते हैं और कमेंट करके हमसे अलग से भी पूछ सकते हैं। इस प्लांट का 200 मिलीग्राम क्षार आप ले लेंगे और उसमें थोड़ा सा मक्खन मिलाकर अगर सेवन कराएंगे तो माइग्रेन का जो पेन है दूर हो जाता है। ना केवल पेन दूर होता है बल्कि माइग्रेन की समस्या भी दूर हो जाती है। इस प्लांट के औषधीय गुण इतने हैं कि पॉइजनस होने के बावजूद भी न केवल एलोपैथी में बल्कि unani, homoeopathy, ayurveda में हर प्रकार के सिस्टम में इसके औषधीय गुणों की विशेष मान्यता है। हमें शोधन का ध्यान रखकर इस्तेमाल करना चाहिए। infertility की समस्या महिलाओं में होती है, पुरुषों में भी होती है, उसको भी इस प्लांट का क्षार आसानी से दूर कर देता है। शीघ्रपतन की समस्या हो, scabies की समस्या हो, उसको भी ये प्लांट का क्षार हमें मक्खन मिलाकर सेवन करना चाहिए। एक सेफ्टी आपको लेनी पड़ेगी कि ग्लूकोमा एक आँखों की बीमारी होती है और लंबे समय तक लेने से हार्ट बीट फास्ट हो जाती है, हृदय संबंधित विकार पैदा हो सकते हैं अगर आप तीन महीने से ज़्यादा इसका इस्तेमाल करते हैं। और प्रेग्नेंट वीमेंस, इन तीनों ही प्रकार के हमें इसको नहीं देना चाहिए। आप इसको ज्वर के निवारण के लिए, स्किन की प्रॉब्लम्स के लिए, नर्व्स की प्रॉब्लम्स के लिए, मसल्स की प्रॉब्लम्स के लिए, आर्थराइटिस के लिए, बार-बार होने वाले बुखार के निराकरण के लिए, रेबीज़ के उसका भी ये एंटीडोट है। कान की समस्या हो, कर्णशूल हो रहा हो या फिर कानों में पस पड़ गया हो, उसको भी ये दूर करता है। आप इसको सेफ्टी के साथ सेवन कीजिए, शोधन का विशेष ध्यान रखिए। आपको ये जानकारी अपने मित्रों के साथ, सखाओं के साथ साझा कीजिए ताकि वो सब भी इससे लाभ उठा सकें। आप हमें कमेंट्स कर कर अपनी शंकाओं के समाधान के लिए भी अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ईमेल से संपर्क भी कर सकते हैं। Please like, share, subscribe for better health awareness. आप सभी का प्रणाम, नमस्कार।